हेलो स्टूडेंट्स, आज maths class ten West Bengal board का चैप्टर फोर का पार्ट वन numerical सॉल्व कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर वन में बोला गया है कि एनवायरनमेंट में कोई चार क्यूबॉइडल शेप या चार क्यूब शेप का एग्जाम्पल बताइए। तो चार अगर क्यूबॉइडल शेप का एग्जाम्पल बोले तो फर्स्ट है पेंसिल बॉक्स, दूसरा मोबाइल, विंडो पेन, आपका फ़ोन, मैथ्स बुक, ऐसा करके बहुत सा है, आप कोई भी चार लिख सकते हैं। सेकंड में चार क्यूब का आपको पूछा है एग्जाम्पल, तो वो तो स्वीट पहला होता है, ice cube, sugar cube, dice और भी बहुत सारा होता है, आप चार कोई भी लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में बोला गया है let us write the name of the surface edge and vertex of an adjoining cuboidal figure. तो सरफेस हम लोग को मालूम है क्यूबॉइडल फिगर का सरफेस सिक्स होगा, एज ट्वेल्व होगा और वर्टिसेस एट होगा। थर्ड क्वेश्चन नंबर थ्री का अगर हम लोग बोले तो इसका होगा, बोला गया है लेंथ दे दिया गया है आपको, तो लेंथ लिख दीजिए, length of a room five metre, breadth of a room four metre और height of a room three metre. अब volume of volume length of a diagonal का बात करें तो लेंथ ऑफ अ डायगोनल का फॉर्मूला होता है under root length square plus breadth square plus height square. Five length का जगह में फाइव का स्क्वायर, ब्रेथ का जगह में फोर का स्क्वायर और हाइट का जगह में थ्री का स्क्वायर। फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, थ्री का स्क्वायर नाइन। टोटल ऐड करिएगा तो आएगा फिफ्टी। फिफ्टी का अगर एलसीएम लेंगे टू ट्वेंटी फाइव ज़ा फाइव फाइव ज़ा फाइव वन ज़ा। देखिए जिसका पेयर बनता है उसको हम लोग, जिसका पेयर बनता है उसको हम लोग बाहर लिखते हैं और जिसका पेयर नहीं बनता है, टू का नहीं बना तो उसको अंदर रूट ओवर में लिख देंगे। ये आपका आंसर होगा थ्री का। अब क्वेश्चन नंबर फोर आपका बोला गया है The area of one surface of a cube is 64 square centimeter. Let us calculate the volume of a cube. तो हमको मालूम है वॉल्यूम ऑफ अ क्यूब का फॉर्मूला हम लोग को मालूम है कि ए क्यूब होता है, पर उसका आगे, उसका आगे हम लोग को निकालना क्या है, सरफेस। तो इधर पर लिखेंगे let the surface of the cube be a unit, a metre लिख देते हैं। उसके बाद हम लोग को मालूम है we know that all surface of a cube are equal, therefore the surface area of the cube, the cube equals to a square. अब surface area of a surface area of the cube कितना था, 64 square metre. Therefore a square equals to 64. A is equal to, जब स्क्वायर रहेगा इक्वल्स टू का लेफ्ट हैंड साइड में, राइट हैंड साइड में भेजेगा तो स्क्वायर रूट बन जाएगा। तो 64 का अगर हम लोग रूट करें तो टू थ्री जा टू थर्टी टू जा टू सिक्सटीन जा टू एट जा टू फोर जा टू टू जा टू वन जा। देखिए इसका एक पेयर बना, इसका एक, इसका एक, मतलब टोटल होगा 8। अब एक यूनिट 8 मीटर आ गया है। अब अगर एक यूनिट 8 मीटर है तो वॉल्यूम ऑफ अ क्यूब कितना होगा? वॉल्यूम ऑफ अ क्यूब है ए क्यूब, तो ए का जगह में 8 रख दीजिए। 8 का क्यूब कितना होगा, 8 इंटू 8 इंटू 8, तो एट एट जो sixty four, sixty four into eight अगर करेंगे तो 512 मीटर क्यूब आंसर होगा आपका। क्वेश्चन नंबर 5 का अगर बात करें तो in a village canal is cut whose breadth is 2 metre and depth is 8 deci centimetre. If the total quality of quantity of soil extracted is 400 cubic meter, let us calculate the length of a canal. तो दिया गया इसमें ब्रेथ आपका दिया गया, जो दिया गया वो पहले लिख लेते हैं। Given the breadth of the canal is 2 meter, the depth of the canal एट डेसी सेंटीमीटर। अब इतना याद रखिएगा, वन मीटर में वन थाउजेंड डेसी सेंटीमीटर होता है, तो एट डेसी सेंटीमीटर में को मीटर में करना है तो eight divided by one thousand इधर पर। अब आपको नेक्स्ट में बोला गया है कि हम लोग को ऐसा मालूम है क्या, as we know that volume of a canal, volume of a canal है टू फोर्टी क्यूबिक मीटर। अब वॉल्यूम ऑफ अ कनाल दे दिया गया है तो वॉल्यूम का फॉर्मूला में रख दीजिए, volume equals to area, area into length. तो वॉल्यूम कितना था टू फोर्टी, ठीक है, area two into eight by one thousand into length निकालना है। <clears throat> तो अगर हम लोग इसको डिवाइड करें तो टू फोर जा, टू फाइव जा, टू टू जा, टू ट्वेंटी फाइव जा, टू वन जा, टू वन जा, टू टू जा फोर, टू ट्वेंटी फाइव जा। अब बचा टू हंड्रेड, टू मल्टीप्लाइड बाई माने two divided by one twenty five, तो ऐसा लिखिए two forty equals to two by one twenty five into length. अब देखिए इक्वल्स टू का इस तरफ में आपका लेफ्ट, राइट हैंड साइड में वन ट्वेंटी फाइव डिवाइड में, लेफ्ट हैंड में साइड जा, जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो कर दीजिए multiply equals to two into length. अब टू राइट हैंड साइड में मल्टीप्लाई है लेंथ के साथ, लेफ्ट हैंड साइड में भेजेंगे तो डिवाइड हो जाएगा, डिवाइड में भेज दीजिए, टू को काट दीजिए, टू वन जा टू टू जा। अब one twenty five, one twenty five into अगर ये करे आपका वन ट्वेंटी इंटू अगर वन ट्वेंटी फाइव करे तो आपका आता है one five zero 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 zero, ठीक है ना, एक दो तीन चार, चार डेसी सेंटीमीटर। अब इसको अगर मीटर में करना है तो फिफ्टीन मीटर होगा आपका आंसर।
क्वेश्चन नंबर अगर सिक्स का बात करें, if the length of the diagonal of a cube is 43 centimetre then the then calculate the total surface area of a cube. Question number six में बोला गया है आपको लेंथ दे दिया गया है आपका क्यूब का, लेंथ ऑफ अ डायगोनल दे दिया गया है 43 सेंटीमीटर, आपको टोटल सरफेस एरिया निकालना है क्यूब का। तो जो दिया गया वो वाला लिख लेते हैं पहले। क्वेश्चन नंबर सिक्स का अगर बात करें तो if the length of a diagonal of a cube is four root three centimetre, let us calculate the total surface area of a cube. अब हम लोग को इसका एज ऑफ अ क्यूब लेना है ए सेंटीमीटर, क्यों? क्योंकि फॉर्मूला में हम लोग ए सेंट ए यूनिट करके लिए हैं तो इसी के लिए ए लिया हूँ। आप लोग का मर्जी, आप कुछ भी ले सकते हैं, वन लीजिए टू लीजिए, पर इसमें ए करके मैं लिया हूँ। अच्छा, हम लोग को मालूम है डायगोनल का फॉर्मूला है क्यूब का, diagonal, the diagonal of a cube equals to root three a metre, ठीक है ना, मीटर नहीं सेंटीमीटर। तो three root three a equals to four root three है, क्योंकि फोर रूट थ्री क्या है, डायगोनल दिया गया था। अब ए इधर पर मल्टीप्लाई में है, इक्वल्स टू का इस तरफ हम लोग अगर रूट थ्री को भेजेंगे तो क्या होगा, a equals to four by root three divided by root three. अब रूट थ्री से रूट थ्री कट गया, आपका ए का वैल्यू क्या आ गया, वो है फोर सेंटीमीटर। अब अगर ए का वैल्यू फोर सेंटीमीटर है तो total surface area of a cube का फॉर्मूला क्या है, six a square. So six a का जगह में क्या लिखेंगे, फोर का स्क्वायर, तो फोर का स्क्वायर होता है सिक्सटीन, और सिक्सटीन इंटू सिक्स करेंगे तो आपका आएगा ninety six square centimetre. Question number seven का अगर बात करें, the sum of length of the edge of a cube is sixty centimetre, let us find out the volume of a cube. Volume of a cube आपको निकालना है। अब फिर वही मानते हैं, let the edge of a cube be a centimetre. अब हम लोग को मालूम है एक क्यूब में ट्वेल्व तो एज्ड होता है, ठीक है ना। तो the total length of edges of a cube equals to twelve a centimetre.
अब अगर 12 ए सेंटीमीटर एज्ड का होता है तो आपको बोला गया है the edge sum of the length of edge is 60 centimetre, दिया गया है आपको 60, तो 12 A is equal to 60। अब ए इक्वल्स टू 60 अपॉन में 12 काटेंगे तो 5 आया। अब ए का वैल्यू अगर 5 आ गया है तो वॉल्यूम ऑफ अ क्यूब का formula, volume of a cube is a cube, ठीक है ना। तो 5 का क्यूब कर दीजिए, 5 into five into five, five five जो twenty five, twenty five into five अगर करेंगे तो one twenty five cubic centimetre answer आपका। क्वेश्चन नंबर 8 को अगर देखें तो if the sum of the area of six surface, बोला है area of six surface of a cube is 216 square centimetre, let us calculate the volume of a cube. तो cube, H of a cube, equals to A unit करके चलते हैं। अगर टोटल सरफेस एरिया का बात करें, total surface area of a cube का फॉर्मूला क्या होता है, सिक्स ए स्क्वायर। तो six A square equals to two hundred and sixteen, तो A square equals to two hundred sixteen by six काटेंगे इसको तो आ जाएगा आपका थर्टी सिक्स। ए अब देखिए स्क्वायर है, इक्वल्स टू का राइट हैंड में साइड में भेजेंगे तो आपका रूट हो जाएगा, तो A is equal to thirty six upon root, तो ए का वैल्यू आ जाएगा 6। अब एक यूनिट अगर ए का वैल्यू 6 है तो वॉल्यूम ऑफ अ क्यूब का फॉर्मूला है हम लोग का ए क्यूब, तो ए का जगह में 6 लगा दीजिए, 6 का अगर क्यूब करेंगे तो 216 क्यूबिक सेंटीमीटर आपका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 9 का अगर हम लोग बात करें तो दिया गया है volume of a rectangular cube, cube is 432 square centimetre. If, if it is converted into two cubes of equal volume then let us calculate the length of edge of each cube. बोला क्या गया है क्वेश्चन में, बोल रहा है क्या कि मान लीजिए आपका पास दो क्यूब है, दो क्यूब है जो कि इक्वल लेंथ का है, ठीक है, इक्वल लेंथ का है, ठीक है। अब इक्वल लेंथ, इक्वल लेंथ में अगर उसको बांट दिए तो अगर एक का ए क्यूब होगा तो दूसरा का भी ए क्यूब होगा, तो टू ए क्यूब लिख देंगे इसमें। क्वेश्चन नंबर 9 में बोल रहा है the volume of a rectangular cube is 432 square centimetre. If it is converted into two cubes of equal volume then let us calculate the length of each edge of each cube.
अब हम लोग को मालूम है length of each edge of a cube A unit, बोला गया है एक ही क्यूब है, उसको अगर दो इक्वल भाग में करें तो उसका कितना एज आपका बाहर आएगा। बोला है क्यूब को अगर दो इक्वल भाग में काट दें तो उसका एज कितना होगा वो आपको निकालना है। अब देखिए एक क्यूब है, उसको दो इक्वल भाग में काट दे ए और ए यूनिट में, तो A cube plus A cube आपका टू ए क्यूब होगा। अब इसी तरीका से हम लोग इधर पर लिख लेंगे volume of each cube equals to 432 divided by 2। क्यों बोलिए तो 2, क्योंकि दो इक्वल भाग में काटना है। तो अगर आप इसको काटेंगे तो टू टू जा टू वन जा टू सिक्स जा, मतलब two hundred and sixteen square centimetre आ जाएगा। अब वॉल्यूम का फॉर्मूला है ए क्यूब, तो अगर एक ए का वैल्यू आ गया है 216, A cube equals to 216। अब देखिए 216 का एलसीएम कर दीजिए, क्योंकि इसको भी क्यूब में कर लीजिए, इसको भी क्यूब, ये क्यूब में पहले से ही है तो इसको क्यूब में कर लीजिए, आपको आसानी होगा। 208, टू फाइव ज़ा टू फोर, टू ट्वेंटी सेवन ज़ा थ्री नाइन ज़ा थ्री थ्री ज़ा थ्री वन ज़ा। तो देखिए इसका एक पैर, इसका एक पैर, मतलब टू थ्री ज़ा सिक्स, इसका सिक्स क्यूब होगा ये। अब क्यूब से क्यूब को अगर, अगर हम लोग काट देते हैं तो आपका ए का वैल्यू आ जाता है कितना, सिक्स सेंटीमीटर। तो ये आपका आंसर होगा। अब क्वेश्चन नंबर 10 में बोलता है क्या कि each side of a cube is decreased by 50%, let us calculate the ratio of the volume of original cube and change cube. बोला एक क्यूब है जो कि 50% करके डिक्रीज हो रहा है, माने घट रहा है, कम हो रहा है। आपको इसका वॉल्यूम निकालना है ओरिजिनल का और चेंज का। तो ओरिजिनल क्यूब को ऐसा लिख ले, लेट द एज ऑफ माने कोना, let the edge of original cube be a centimetre. अगर एज ए सेंटीमीटर है ओरिजिनल क्यूब का तो वॉल्यूम कितना होगा, ए क्यूब होगा। अब वॉल्यूम ए क्यूब है तो नया side, if each side is decrease, बोल रहे हैं ना कम हो रहा है, तो each side is decrease by 50% then new side कितना होगा आपका, ए आपका एक्चुअल माइनस 50% बोला है ऑफ ए सेंटीमीटर। तो ए माइनस फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट में divided by hundred into of माने इंटू ए। अब जीरो से जीरो कट गया, फाइव वन जा फाइव टू जा, तो आपका ए ए माइनस वन अपॉन में टू इंटू ए। अब ए इंटू वन होगा तो ए माइनस टू, कुछ नहीं है तो एलसीएम कर दीजिए, टू करेंगे तो टू ए माइनस ए, तो आपका ए बाई टू। अब ए बाई टू आपका न्यू साइड है, अगर ए बाई टू अगर आपका न्यू साइड है तो आपका, अगर आपका A by two new side है तो volume of, volume of, therefore volume of change cube कितना होगा? तो अगर ए क्यूब एक का है तो पूरा का कितना होगा? ए बाई टू का होल क्यूब, तो ए क्यूब बाई टू का अगर क्यूब करें तो two into two into two, तो टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, तो एट इधर पर लिख देंगे। तो चेंज इन वैल्यू हम लोग का आ गया ए क्यूब बाई एट। तो बोला है ए क्यूब बाई एट अगर चेंज इन वॉल्यूम है तो रेशियो ऑफ वॉल्यूम क्या होगा, है ना, change in, change in volume of a cube क्या होगा। तो ओरिजिनल वॉल्यूम कितना था हम लोग का, ओरिजिनल वॉल्यूम था ए क्यूब, ठीक है ना, और चेंज इन वैल्यू कितना था ये वाला ए क्यूब बाई एट, तो ए क्यूब से ए क्यूब कट गया, बचा क्या आपका one is to one by eight. Rationalise करेंगे तो ये एट इधर पर भी मल्टीप्लाई हो जाएगा तो एट इज टू, अब इधर पर भी एट मल्टीप्लाई होगा तो एट से एट कट गया तो आपका बचेगा वन, तो एट इज टू वन या फिर एट सेंटीमीटर आप लिख सकते हैं आंसर। इसी में से वन से लेके क्वेश्चन नंबर टेन तक अभी हम लोग न्यूमेरिकल्स कर लिए हैं, बाकी।